दोस्तों अगर अपनी website पर traffic increase करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपको complete देखना है क्योंकि आज मैं इस वीडियो बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी website पर without SEO किये एक अच्छा traffic ला सकते हो तो इवन अगर आपको indexing की problem है आप like कोई भी blog article लिख देते हैं और publish कर देते हैं वो तुरंत index नहीं हो रहे है तो आज इस वीडियो को देखने के बाद Google News से approval लेने के बाद आपकी indexing की problem भी finish हो जाएगी और आपके article बहुत जल्दी Google पर index होने लगेंगे तो सबसे पहले बताते हैं Google News से कैसे आपको traffic लाना है Google News की इस वीडियो में completely बात करते हैं तो सबसे पहले दो को मैं बता दूँ Google News से mobile से तो बहुत ज़्यादा traffic आता है even desktop से भी traffic आता है mobile से कैसे traffic आता है उसका एक example आपके सामने देता हूँ जैसे मैं आपको like आप जब अ थूआ रही है Google News के थूआ रही है तो अगर अभी तक आप Google News का यूज नहीं कर रहे हैं या फिर आप यूज कर रहे हैं आपके आर्टिकल Google News वाले feed में नहीं जा रहे है तो इस वीडियो को देख लेना तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने से बता सबसे पहले बता दूँ देखो Google News का मैंने एक टैब ओपन किया हुगा मैं गूगल उसकी सेक्शन पर आ जाता हूँ Google News में जब तक आपकी निउस नहीं आएगी तब तक तो आपका ट्राफिक इंक्रीज नहीं होगा तो सबसे पहले Google News में लाइक आपकी पोश्ट लाने के लिए हमें Google Publisher Center एक website है जो भी मैंने open करके रखी है publishercenter.google.com आप simply Google पर टाइप कर दिना Google Publisher Center इस website से आपको approval लेना होगा approval लेने के लिए आपको कोई tension लेने की ज़रूरत नहीं है approval लेने की पूरी process पूरी step by step process मैंने एक वीडियो में बनाई हुई है उसका link मैं description मैं और comment मैं भी पिन कर दूँगा अपनी website का link pin कर दूँगा बहाँ पे मैं वो वीडियो attach कर दूँगा आप आराम से उस वीडियो को देखकर अपना यहाँ पे Google News से approval ले सकते है और अपनी website को live करा सकते है मेरी काफी ज़्यादा website Google News से approved है इसका benefit मुझे होता है personally और आप भी इसका benefit ले सकेंगे तो approval लेने क समझो आपको कैसे category define करनी है किस तरीके की website आपकी होनी चाहिए approval के लिए कैसे आपकी website Google News में like आएगी तो बहुत सारे लोग approval ले लेते हैं फिर भी उनकी website Google News में live होने के बापजूद भी Google यहाँ पे publish नहीं करता है तो उनको क्यों कौन सी mistakes को ध्यान में रखना है वो सब हम बात करने वाले हैं सबसे पहले यहां पर बहुत सारी categories है यह देख सकते हो साइड में यहां पर आपको categories हो रही होंगी तो इन categories related अगर आपकी website है जैसे business तो डिजीटल मार्केटिंग भी इस category में आ जाता है business, technology, internet इन categories related आप अपनी website देख लें कि हमारी website business related है, technologies related है, entertainment, sports science सारे type की news यहां पर Google News में cover होती है तो आप यह देख लें और यह section रहता है, अब देखो जब भी आप Google News से approval लोंगे तो आपके समनेश type के interface आगा है, जैसे यह website approved है, live है Google News से अब देख सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको यह दिखा देता हूं कि जब भी आप Google News से approval ले ले इस वीडियो को बनाने के लिए, तो आप देख सकते हो, तुरंत यह index हो गई है, like 14 hours फेले पोस्ट की थी यह भी index है, तो सारी पोस्ट तुरंत index हो जाती है, अगर आप अपनी website को Google News से approve करा लेते हैं, सबसे पहला benefit यह है, अब देखो कुछ मैं points बता रहा हूं, इन points को note कर कर लें, अब सबसे पहले बात करते हैं कि Google News में हमने approval करा लिया, हमारी website proper index होने लगी, लेकिन बहुत सारे लोगों को यह problem आती है कि Google News की feed में, या discover की section में, आपकी website सो नहीं होती है, अब इसके लिए मैं कुछ points बता रहा हूं, note कर लें, और इन points में, case related मैंने videos भी बनाए Google News sitemap, Google News sitemap, आप proper तरीके से submit करें, नहीं आता है, मैं video दे दूँगा, future में भी और भी upgraded videos भी लाने वाला हूं इसके उपर, तो Google News का sitemap, आप submit करने, क्योंकि without Google News sitemap की easily आपकी जो post है, Google News section में नहीं आएंगी, तो sitemap को आप submit करने, Google News वाले sitemap को, WordPress use करते है, plugin मिल दूसरा section है, दूसरा जो point है, most important point है, अगर आप Google News पे काम कर रहा है, और ट्राफिक आपको काफी बल्क में मिलने बाला है, तो एक चीज आप हमेशा याद रखें, यह है news section, news section में आपको daily basis में updated content देना होगा, news regarding content भी आप upload कर सकते है, technology regarding content भी content upload कर सकते है, जिस तरीके की website है, उस तरीके content upload कर सकते हैं, और daily basis पे आपको active run होगा, ऐसा नहीं होगा कि आप आज कोई post डाल रहा है, और 10 दिन तक आप कोई post ही नहीं डाल रहा है, daily basis पे आपको अपना content updated करना होगा, daily basis पे अपना content आपको अपने website पर publish करना होगा, एक चीज यह भी याद रखें, इस और उसमें title होना चाहिए, description होना चाहिए, h1, h2, h3 headings का use proper होना चाहिए, images proper use होनी चाहिए, तो इन सब को भी आपको ध्यान में रखना है, और एक बार Google News की like Google Publisher Center की को जो terms and condition है, उनको ब्लकुल proper तरीके से आप follow कर ले, तो दूसरा point यह है, तीसरा point मैं आपको बता दू तीसरा point जो काफी important है, आपकी website mobile friendly होनी चाहिए, तो क्योंकि मैं बता दूँ, Google News से normal, Google News से traffic आता है, इवन जब आप कोई भी keyword search करते हैं Google में, तो news वाले section में भी आपके result आने लगते हैं, तो यह भी एक बड़ा benefit traffic का, लेकिन सबसे ज़्यादा traffic आता है mobile phone से, अब mobile phone से सब traffic आता है, तो आपकी website mobile friendly होने चाहिए, यह भी consider किया जाएगा, और किया जाता है, कि अगर आपकी website mobile friendly नहीं है, तब भी साहिद आपको यह problem हो सकती है, आपको live होने के बाद भी approval होने के बाद भी आपकी website mobile पे सुनना हो, तो सबसे पहले अपनी website को mobile friendly बनाए, AMP का use कर अपन उसके section में आने के chance बढ़ जाते है, mobile में जो loading time है, mobile की speed है, उस पर काफी ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि बहुत सारे लोग mobile की speed पर ध्यान नहीं देते हैं, तो इसके current भी यह problem phase होती है, कि mobile में आपकी website load लेते जा रही है, तो यह भी एक problem है, इसके साथ मैं अगला point होती है, तो आपकी theme mobile में बिलकुल सही open होनी चाहिए, क्योंकि यह भी एक problem आपकी website के साथ हो सकती है, अगर mobile में सही से open नहीं हो रही है, तब भी यह पर आपको बहुत सारी problem phase हो सकती है, Google News में आपकी website ना भी आए, तो सबसे पहले यह problem fix करें, और अपने content को daily updated करें, daily basis पर content डाले, Google News की कुछ terms and condition है, उनको बड़े carefully उनको read कर लें, उन terms and condition को जब आप carefully read कर लेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैं कहां mistake कर रहा हूं, and then जब आपकी website Google News के section में आने लगी, believe me guys, बहुत बलकमे traffic आपकी website को मिलने वाला है, so आज की वीडियो इतनी रखते है, Google News क regarding और भी आपको वीडियो शाहिए, तो comment works ना comment कर देना, guys मैं आपके लिए और भी Google News के regarding वीडियो लाँगा, जिससे आप आसानी से Google News के through भी traffic को increase कर सके है, thank you guys, thank you watching this video.